नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हाजिर है एक नई वैकेंसी के साथ और इस वीडियो में उस वैकेंसी की डिटेल से बात करेंगे, तो वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक ज़रूर देखें। अगर आपको इस Notification की PDF चाहिए तो आप हमारे Telegram चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों की जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आगे बात करें तो ये वैकेंसी कॉन्ट्रैक्ट बेस की वैकेंसी और वॉक इन इंटरव्यू के आधार पर होगी और कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है वो प्राइमरी रूप से दो महीने का है, लेकिन आगे भी इसको बढ़ाया जा सकता है। और ये वैकेंसी पश्चिम दिनाजपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर होने वाली है। अगर हम बात करें पोस्टों की तो स्टाफ नर्स की पोस्टें रहने वाली है और पर मंथ जो पेमेंट है वो सत्रह हज़ार दो सौ बीस रुपये मिलेगा। अगर पोस्टों की बात करें तो Midnapore medical college hospital Paschim Medinipur जो है उसमें टोटल तीस पोस्टें हैं। उसके बाद आयुष कोरोना हॉस्पिटल पश्चिम मेदिनीपुर, इसके अंदर टोटल तैंतीस पोस्टें हैं। आयुष सैटेलाइट हॉस्पिटल, इसके अंदर भी टोटल तैंतीस पोस्टें हैं। देवरा आर एच कोविड हॉस्पिटल, इसके अंदर भी टोटल दस पोस्टें हैं। घाटला S D H Covid hospital, इसके अंदर टोटल बीस पोस्टें हैं। उसके बाद Kharagpur S D H corona hospital जो है इसके अंदर टोटल दस पोस्टें हैं। अब बात करें एज की, तो एज की जो गणना वो एक एक दो हज़ार इक्कीस को आधार मान के की जाएगी और चालीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। वेन्यू के यानी स्थान की बात करें तो सी एम ओ एच ऑफिस, जिला स्वास्थ्य भवन, सरतपली, मेदिनीपुर टाउन, पश्चिम मेदिनीपुर के अंदर ही रहने वाला है। डेट की बात करें तो ये बारह पाँच दो हज़ार इक्कीस को इंटरव्यू होगा और आपका रिपोर्टिंग टाइम रहेगा साढ़े दस ए एम को। अब आगे यहाँ पर जनरल इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं, आप देख सकते हैं। जो कैंडिडेट्स हैं उनकी अगर बीएससी नर्सिंग और जीएनएम की हुई है, साथ में West Bengal nursing council registration के अंदर आपका रजिस्ट्रेशन करवाया हुआ है स्टाफ नर्स और जीएनएम के रूप में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और आपका जो वॉक इन इंटरव्यू होगा उससे तीस मिनट पहले आपको वहाँ पर रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी। जब भी आप वहाँ पर जाते हैं तो आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, साथ में उनकी प्रत्येक की एक एक सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी भी लेके जानी पड़ेगी और साथ में आपकी फ़ोटो भी लेके जानी पड़ेगी। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको वहाँ पर लेके जाने हैं। और या आप देख सकते हैं, इससे संबंध में कुछ अन्य जानकारी चाहिए तो यहाँ ऑफिशियल साइट पे जाकर वर्किंग जो इसके डेज होते हैं उनमें साढ़े ग्यारह ए एम से साढ़े चार पी एम तक किसी भी प्रकार की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ये इसका एप्लीकेशन फॉर्मेट दे रखा है। ये एप्लीकेशन फॉर्मेट हमारे Telegram चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। और डाउनलोड करने के बाद इनको पूर्ण रूप से फिलअप करना है और साथ में आपकी जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो और उनकी एक एक जेरोक्स कॉपी आपको साथ में लेके जानी है। ये इस प्रकार ये फॉर्मेट इसका देख सकते हैं। दोस्तों इस प्रकार ये कॉन्ट्रैक्ट बेस की वैकेंसी है, लेकिन काफ़ी बढ़िया वैकेंसी है, तो आप अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में इतनी ही बात करेंगे, मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।